यह हैं सोनमर्क जहां मैं खड़ा हूँ और यहां से हमारी जर्णी शुरूरूने वाली है सोनमर्क से लेकर कारगिल की सोनमर्क से लेकर कारगिल का डिस्टन से करिबन 123 किलोमिटर और जानी के लगते हैं 3.5-4 गंटे अगर आप नौस्टाप जाते हो तो बट मुझे कम से कम 5-6 गंटे लगे थे क्योंकि जोजिला पास के पास काफी ट्राफिक था और थोड़ा सा स्नोफॉल भी हो रहा था और रेनफॉल भी हो रहा था उसके अलावा रोड़ भी कहीं के जगा भी थोड़ा सा खराब है और 20-20 में काफी जगापे हैं मैं फोटो वगर लेने के लिए रुक रहा था इसलिए वैसे नजारा जो है इस रस्ते का वो काफी देखने लायक है और बहुत ही सुन्दर है चारो तरफ आपको पहाड मिलेंगे स्नोफाल भी आपके आपको देखने को मिलेगा तो द रस्ते से जाते हुए आपको देखने की मिलेंगे ये बड़े-बड़े पहाड ये उच्छे-उचे पहाड ये लंभी-लंभी नदिया चारो तरफ बरफी-बर्व कच्ची सड़के पक्की सड़के बंजर जमीन हरी-हरी जमीन छोटे-चोटे रोड बड़े-बड़े रोड चोड़े चोड़े रोड छोड़ी चोड़ी दुगाने चोड़ी चोड़े घर और आपको मिलेगा स्नोफॉल भी और बड़ा लंबा चोड़ा ट्राफिक भी आते जाते हुए कुछ लोग भी और सबसे बड़िया बात की सीनरी आजू बाजो की देखनी लाइक जो है जिसकी लिए कश्मीर जाना जाता है तो आप ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखे रोड की कंडिशन की बात अगर करें तो रोड की कंडिशन काफी अच्छी है दस में से मैं इसको दूँगा साथ पॉइंट्स क्यूंकि कुछ कुछ जगा पर काफी बैड पैच है जहां पर काम भी शुरू है तो आने वाले कुछ मैनों में या कुछ सालों में लेह जाना यहां से सोनमक से काफी आसान हो जाएगा winter में ये road बंद होता है जो कि April में खुलता है और October में बंद होता है मतलब April से लेकर October तक खुला रहता है road थोड़ा हिली है और कुछ जिगजग भी है कुछ-कुछ जगा पे छोटा road है और कुछ-कुछ जगा पे काफी बड़ा हुए चुकि ये national highway 1 है तो इसका जो रख्रकाव काफी अच्छे से किया हुआ है और काफी सारे passengers यहां से गुजरते है यह देख सकते हैं आप जोजिला पास जोजिला पास के पास कितनी लंबी लाइन लगी है क्योंकि आगे लेंड्स लेडिंग हो रही थी तो कुछ लोग वहाँ पे काम भी कर रहे थे तो लेंड्स लेंडिंग की वज़ए से också बी वह लोग रीपरिंग का काम कर वह कर रहे थे उसके उपर हलकिल की बारज भी हो रही थी इसके वज़ए से भी थोड़ा सा ट्राफिक जाम वहाँ पर लगा हुआ था हम लोग जा रहे हैं दोजीला पास से हुखा कर गिल जाते समय आपको द्रास के पास द्रास के पहले एक एंट्री पोइंट लगेगा जहां आपको अपने खुद का और वेहिकल का एंट्री करना पड़ेगा और आपके थोड़े वहाँ पर डिटल्स भी देने पड़ेंगी तो आपके एडेंट्री कार्स की जेरोक्स वगरे वहाँ पर आप निकल के रखिये मुश्किल से आपको 5-10 मिनट का समय लगेगा और वहाँ पर आपको कोई पैसे नहीं देने होंगे सोनमक से कारगिल जाने के लिए टैक्सी का किराय करीब आपको साड़े तीन हजार से लेकर चार हजार तक का पड़ेगा और आपको ले जाने के लिए आपको कारगिल में स्टे करना पड़ेगा क्योंकि एक दिन में अगर आप करना चाहते हो तो कश्मीर से वहाँ की जर्नी आप नहीं कर सकते आज कल तो बस भी जाती है स्रीनगर से होकर ले तक या फिर अगर दिली से भी जाना चाहते हो तो दिली से भी ले तक बस में आप जा सकते हो धर सकते हो झाल झाल गांडे बजगे राख श्नोफाल हो रहे है भाई दर मज़ा रहा स्नोफाल होगे तो स्नोफाल कैमेरे में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है मालूम नहीं मुझे है लेकिन स्नोफाल हो रहा है कैमेरे में दिख रहा है कुछ भी स्नोफाल चलो स्नोपाल तो देखने का चीज नहीं है मतलब एक्सपिरिंस करने का चीज है यही है द्रास के लिए इंट्री पॉइंट जहाँ पे आपको अपने डिटेल्स और आपके वेहिकल की डिटेल्स यहाँ पे रिजिटर करने पड़ती है और वो लोग काउन करते है कि कितनी लोग इस रूट से पास हो है इसके लिए आपको बेसिक कप के अडिटेटी के डाकुमेंट देने होते है और बाकी आपको पाच मिनट के अंदर भी आपका एक रिजिस्ट्रेशन आपका हो जाएगा कि अड़ती है कि भी अपयाय है कि उड़ से बाली ठाली हैं कि लुट ऩाइ खबसे कि लड़ शजया कि प्रचा कि युट से लिए में किला कि लिए लुटation कि लिए यूँटमीजगा है कि लिए लुट सबस्केद्ट कर दो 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 का टो अन समय है owns से कि मारी जुिछ को शुब है वे कर दो झाल झाल जाल प्रभावार्स टुर्ष ऑजो एकास्ट कर दो यह झाल है झाल प्लवा है प्रफ एल स्टाफ यह झाल कर दो कर दो कि अघए हैं झाल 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 लग धे भी थाई झाल फे वाल हे दो पुमया हम आपग पुम्हश खाच उज़ फुम्हश हम आपग पहम रिए रिए जाप ङुम्हश रहाई बदत श्रॉब कर दो कि अपने करें दो कि अबसे ही जो कि अबसे हैं कर दो खडिता है कőm मु è विप्र गशीपूर कrim csoport 1000 24 24 spooky 24 24 24 24 झाल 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 झाल